आइए बनाते हैं churma, वो भी bajra ki roti का। देखिए इस तरह से रोटी को बना के बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख दें और इसमें घी लगा दें। घी लगाने के बाद जब रोटी थोड़ी मुलायम हो जाएगी तो इसका चूरा जो बनाएंगे वो बहुत अच्छे से बन जाएगा, इसमें कोई भी गांठ नहीं रहेगी। हाथ की मदद से ये बहुत ही आसानी से मल जाएंगी। आपके यहाँ हर जगह, हर शहर में, हर गांव में हर चीज़ के बनाने का तरीका अलग होता है। अब हमारे यहाँ गांव में तो इसे मीड़ना बोलते हैं और churma को मलीदा बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताइएगा। देखिए इस तरह से इस सभी रोटी को अच्छे से मल लेंगे, अच्छी तरह से इसका चूरा बना लेंगे। बहुत ही आसानी से मल जाएगी। धीरे धीरे हाथ से बिल्कुल इसी तरह से मलते हुए इसका चूरा बना लें। देखिए कितना अच्छा बिल्कुल फाइन चूरा बन गया है इसका। और फ्रेंड्स छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी देसी वीडियो मैं आपको लाती रहूं जो कि बहुत ही आसान तरीके से बनती हैं रेसिपी, जो गांव की साधारण सी रेसिपी हैं वही मैं आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ। देखिए इस तरह से आसान तरीके से बिल्कुल churma बनके तैयार हो जाएगा। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो मिनट में ये रोटी बिल्कुल बारीक चूरा बन जाता है घी की मदद से। अगर आप घी नहीं लगाओगे तो इसमें गांठें बन जाएंगी। देखिए इसमें बिल्कुल भी गांठ नहीं बनी है। अब लेते हैं गुड़, लगभग सौ ग्राम गुड़ है ये। इसे चाकू की मदद से बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहो तो इसमें शक्कर भी मिला सकते हैं, बूरा भी मिला सकते हैं, लेकिन ये गुड़ का ही अच्छा लगता है। bajra ki roti का जो churma बनाते हैं वो इसी का अच्छा लगता है, गुड़ का। और गुड़ भी फ्रेंड्स दो तरह के होते हैं, ये बिना मसाले वाला गुड़ है बिल्कुल प्योर इसमें, और उस दूसरा गुड़ होता है उसमें कुछ पाउडर मिला हुआ होता है उसमें, और इसमें दस रुपये का अंतर होता है। ये वाला गुड़ अच्छा रहता है। देखिए दो चम्मच ये वाला मैंने इसमें डाल दिया है घी। घी को मेल्ट होने देते हैं और जो गुड़ है बस उसे गर्म करेंगे, उसकी चाशनी नहीं बनाएंगे जो कि उसमें गांठ ना रहे बिल्कुल भी। इसी तरह से इसे देखिए अब अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब जो हमारा गुड़ है हमने उसे काट के रखा है छोटे छोटे टुकड़ों में, अब इस वो डाल देते हैं इसमें इस तरह से। अब इसे सिर्फ मेल्ट करना है, इसकी चाशनी नहीं बनानी है, बस इसे गर्म करना है जो कि इसकी डरी ना रहे, क्योंकि मली churma में मतलब घी ज़्यादा पड़ता है। हमारे यहाँ गांव में तो इसे मलीदा बोलते हैं, हर जगह कहीं churma बोलते हैं, कहीं कुछ और बोलते हैं। जो हमारे यहाँ क्षेत्र है हमारा, उस जगह यहाँ पर इसे मलीदा बोलते हैं।
देखिए इस तरह से गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है घी में। इसकी चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है, सिर्फ मेल्ट करना है, दबा दबा कुछ डरी रह गई है उन्हें इस तरह से प्रेस कर देंगे। इस तरह से बनाइए। और फ्रेंड्स, रोटी की वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी पड़ी हुई है, आप एक बार वहाँ देखें। रोटी बहुत आसान तरीके से बन जाती है bajra की। और रोटी बना के घी लगा के रख दें और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। डिफरेंट तरीके से आपने churma तो बहुत बार खाया होगा। देखिए थोड़ा सा कसा हुआ नारियल है ये, वो डाल देते हैं। थोड़ी सी इसमें किशमिश डालेंगे। जब किशमिश इसके साथ में जब मुंह में आती है ना तो वाह क्या स्वाद है। इस तरह से थोड़ी सी डालेंगे इसमें किशमिश। और जो हमारा गुड़ है मेल्ट किया हुआ, अब इसे डाल देते हैं। देखिए बिल्कुल भी हमने इसकी चाशनी नहीं बनाई, सिर्फ गर्म किया है हल्का सा। अब इसे भी डाल देते हैं। इस तरह से इसे डालकर इसके बहुत जल्दी से इसे मिक्स करेंगे, क्योंकि ये ठंडा ना हो, अच्छे से मिक्स हो जाए। क्योंकि घी है, बहुत ठंड का सीज़न है तो घी बहुत जल्दी से जम जाता है। थोड़ा गर्म मैं चम्मच से मिलाऊंगी। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसे कोई भी बना लेगा। और आप इसे दाल के साथ, कढ़ी के साथ, खीर के साथ और दही के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी बनता है। और ये फ़ायदेमंद भी बहुत होता है, ठंड में सर्दी से भी बचाता है। आप चाहो तो इसमें थोड़े से तिल डाल सकते हो भुने हुए, काजू बादाम भी और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। और इसमें सौंठ का पाउडर वगैरह भी इसमें डाल सकते हो। मैंने सादा सिंपल ही बनाया है। देखिए एकदम हमारा churma बनकर हो गया है तैयार। और फ्रेंड्स, आप भी इस एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें और मुझे बताएं कि कैसे बना, आपको कैसा लगा बना हुआ। देखिए एकदम हमारा churma कितने सॉफ्ट, बिल्कुल बारीक बारीक बनकर तैयार है। आप भी बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा churma, गांव की देसी रेसिपी। और फ्रेंड्स, इन पर थोड़ा सा और कसा हुआ नारियल डालकर इसकी गार्निश कर देते हैं। देखिए कितना सुंदर एकदम लड्डू बनकर तैयार हुए हैं churma के। आप भी बनाइए, खाइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। राधे राधे।